हलो दोस्तों आप देख रहे हैं आपका अपना साइटेक विजन लिटी बिंदी चैनल मैं हूँ संजे स्वागत करता हूँ आप सभी का दोस्तों कुछ दिन पहले मैं एक वीडियो बनाया था वाइफाई एडप्टर के उपर तो काफी लोगों का कमेंट आया था और काफी लोगों का कमेंट आज तक भी आ रहा है कि वाइफाई एडप्टर को इंस्टॉल करके और उसको प्रापर तरीके से यूज करना बताईए तो आज की सिमिन हम लोग सीखेंगे कि वाइफाई एडप्टर को जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरे हाथ में एक टेरावाइट का वाइफाई एडप्टर है तो इसको हम प्रपर तरीके से जानेंगे कि इसको हम कैसे इंस्टॉल करेंगे कैसे यूज करेंगे इसके इसके बारें प्रपर तरीक देेख सकते हैं कैसे हम use करेंगे और कैसे इसको इसे इसकोSpot करेंगे आ हैं और दियूर्स को आज हम पाने अनदर करेंगे अ करेंगे NET xu Such Live और अगर आपको फातियों कि इसकोः करेंगे और अगर आपके पास Wifi system है और आपको नहीं चला पाते हैं अपने एक कम्टूटर में Wifi तो आपको यह Wifi adapter पर्चेस करना पड़ेगा तो आप इसको पर्चेस कर सकते हैं अपने अपने कम्टूटर में Wifi चलाने के लिए और आज हम इसका रिडियो करने वाला हैं तो यह पूरा देखें और कैसे आपको अपने वाइफ चलाना है वह मैं को इस वीडियो बताने वाला हूं तो दुस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अपने चैनल को सब् और इसके तुन अपने डेक्स टूप में Wi-Fi कनेक्न कर पाएंगे और यह विन्डो और मैक लिए यह इसको यूदिये आप दोनों में इसको ऄसके कर सकते हैं तो आपको कैसे इसको अपने वाइफ़ अड़ाने निकालना है और अगर आपको इसको यूज करना है पर्मेनटली आप अपने डेक्स्टॉप में लगाना चाहते हैं वाइफ़ तो आपको एक ही बार इसमें इसको लगा देना है बार आपको लगाने निकालने की जंजट नहीं रखनी है तो मैंने ऐसी खरीदना चाहते हैं तो अब कि अगर में कोई मुवाइल सौफ है तो आप वहां से जाके खरीच सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्सिन में लिंक है एमेजन की आप वहां से भी जाके इसको खरीच सकते हैं और यह ज्याता महेंगा नहीं आता है आपको धाइसों तक कही ही मिल है तो अब आमको चलना होगा अपनी कंप्रूटर में और इसका ड्रैवर कैसे इंस्ट्रॉल करना है और इसको कैसे अपने WiFi से करेख सकते हैं वह मैं आपको आगे बात हूंगा तो तो सबसे पहले आपको अपने WiFi एलगटर अपने desktop में लगाना है और फिर जो CD है वह आपको और Realty तो आपको MTK पर जाना है और फिर अगर आप Mac चलाते हैं यह फिर Linux पर आप हैं तो आपको Mac यह लीनेक्स पर जाना होगा लेकिन मेरे पास Windows है तो अगर आभी Windows से लाते हैं तो आपकर Windows में जाला होगा और यहां पर जो आपका software रहे वह आपको मिल जाएगा है और यह यह जो software है यहां अपको इंस्टॉल करना हैं और फिर उसके बाद जो आपका adapter रहरे करना है तो जल्दी से आपको इसको install करना है और यहां पर आपको i accept term करना है और फिर आपको next करना है और यहां पर आपको दो option मिलेंगे installation choose के लिए तो आपको install driver only पर click करना है और फिर आपको next करना है और फिर आपको सफटर है वो install हो चुका है आपको finish पर click करना है और फिर यहां पर आपके पास wifi का ऐसा symbol आजाएगा तो इसका मतलब है यह है कि जो आपका adapter है वो आपके computer में connect हो चुका है और यहां पर आपका wifi रहेगा तो आप इसको connect करा सकते हैं तो मेरा WiFi यहां पर connect हो चुका है और आप ऐसे अपने desktop में WiFi connect कर सकते हैं तो बस यह थी चोटी वीडियो जिसके में से आप सीख पाया हूँ कि आप अपने desktop में WiFi कैसे चला सकते हैं और अगर आपको यह buy करना है तो इसी link के आपको नीचे Amazon की मिल जाएगी description में आप वहाँ पर जाके इसको खड़ी सकते हैं या फिर मार्केट में कोई भी आपके पास में दुकान है mobile swap की तो फिर आप mobile लेका computer swap की तो आप वहाँ पर भी जाके इसको buy कर सकते हैं आपको असानी से मिल जाएगा और वहाँ पर याप में तो कोई question पूछ सकते हैं मैं आपके जवाप जोड़ी हुआ तो बस मिलते हैं ऐसी किसी exciting उन्न साथ तो दोस्तों मैं मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी और अगर टेकर चैनल आपको पसंद आता है तो प्लीज आप इसको subscribe कर सकत करते हैं जिस पर आपको mobile से related सारी कि सारी वीडियो और information आपको मिल जाती है तो दोस्तों इस वीडियो में तक इतना ही मिलते है नेक्स्ट वीडियो में किसे अच्छे content के साथ तब तक के लिए thank you have a nice day बाइब